अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही डिलीशियस chicken panini sandwiches की रेसिपी। टेस्ट इतना अच्छा होता है कि आप इसे हर दिन बनाना चाहेंगे। चले रेसिपी करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले बोल में शामिल करें दो कप मैदा यानी ऑल पर्पज़ फ्लावर। अब डालिए इसमें one teaspoon yeast, instant yeast मैंने यूज़ किया है, और साथ ही है वन टीस्पून सॉल्ट। वन टीस्पून डालेंगे चीनी यानी शुगर। अच्छे से मिक्स कर लें। मेक श्योर कि यीस्ट आपकी बिल्कुल सही होनी चाहिए। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे मेल्टेड बटर, ये टू टेबल स्पून मैंने यूज़ किया है। अच्छे से आप इनको मिला लें। तो ये मिक्स हो चुकी है। इसमें हम मिल्क शामिल कर देंगे। मिल्क यहाँ पे गर्म है और थोड़ा थोड़ा करके आपने इनमें डालना है और एक सॉफ्ट सी डो हमने तैयार करनी है। डो यहाँ पे तैयार हो चुकी है तो हमने इनको कवर कर देना है और राइस होने के लिए इनको छोड़ दें आप एक घंटे के लिए। डो को आपने किसी भी गर्म जगह पे रखनी है तो आप बंद ओवन में रख सकते हैं। चलें चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो यहाँ पे मैंने पैन में शामिल किया है टू टेबल स्पून ऑयल और इसमें हम शामिल कर देंगे 300 ग्राम्स बोनलेस चिकन। चिकन को हमने पका लेना है जब तक कि इनकी कलर जो है वो चेंज ना हो जाए। तो देखिए कलर यहाँ पे चेंज हो चुकी है। चिकन कुक हो चुकी है। इसमें शामिल कर दें वन टेबल स्पून ग्रेटेड जिंजर या फिर पेस्ट का यूज़ कर सकते हैं आप। और थोड़ा सा हमने इनको फ्राई करना है। अब शामिल करेंगे कुछ स्पाइसेस जिनमें है one teaspoon black pepper, one teaspoon garlic powder, one teaspoon paprika, one teaspoon salt. अच्छे से आप इनको मिक्स कर लें। मसाले मिल चुके हैं। इसमें शामिल कर देंगे टू टेबल स्पून हॉट सॉस। अच्छे से आपने इनको मिला लेना है। अब हमने इसमें डालना है one teaspoon soya sauce, two teaspoon डालेंगे टमाटो केचप। अच्छे से आपने इनको मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करें और लास्ट में हमने इसमें शामिल करनी है चॉप की हुई प्याज और चॉप की हुई कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च। और अच्छे से आप इनको मिला लें। कुछ एक से दो मिनट के लिए आपने इनको फ्राई करना है। चिकन रेडी हो चुकी है। एक प्लेट में निकाल लें और इनको आप ठंडा कर लें। डो यहाँ पे अच्छी तरह से राइज हो चुकी है, वॉल्यूम में डबल हो चुकी है। तो सारे एयर बबल्स आपने इस तरह से पंच करके रिमूव कर देना है।
काउंटर पर थोड़ा सा मैदा डस्ट करें और डो को रख के आप इस तरह से दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लें, या फिर आप इसे तीन पार्ट में भी डिवाइड कर सकते हैं। तो ब्रेड की साइज़ डिपेंड करती है आप कितने पार्ट्स में इनको डिवाइड करते हैं। एक पार्ट को लेंगे और इस तरह से अब हमने इनको बेलना है, यानी रोल करना है। तो मैंने यहाँ पे इनको थिक रोल कर लिया है। तो एक ब्रेड मैंने बनाना है अवन में और दूसरी बनानी है पैन में। तो 20 मिनट्स के लिए आप अवन में इनको बेक कर लें 180 डिग्री सेल्सियस में। फ्लेम आपने बिल्कुल लो रखना है जब आप ब्रेड को ट्रांसफ़र करें, और बिल्कुल लो हीट में हमने ब्रेड को पकाना है। कुछ एक मिनट के बाद ब्रेड को फ्लिप कर देंगे और दोनों साइड से अच्छी तरह से इनको कुक कर लें। थोड़ा प्रेस करें और अच्छी तरह से आप इनको पका लें। तो बहुत ही आसानी के साथ पैन में भी ब्रेड बन के तैयार हो जाती है। ब्रेड को सारी साइड से आप अच्छी तरह से कुक कर लें तो ये आसानी के साथ ही ब्रेड बन के तैयार हो जाती है। तुम्हारी sandwich bread यहाँ पे तैयार हो चुकी है, जो कि हमने बनाए है पैन में, और ओवन वाली भी तैयार हो चुकी है और बहुत ही अच्छी तरह से बेक हो चुकी है ये। दोनों ही ब्रेड बहुत ही अच्छी तरह से बनी है और एक्सट्रीमली सॉफ्ट है। ब्रेड जब थोड़ी कूल हो चुकी है तो इसे हम कट कर लेंगे। तो इसे मैंने कट कर लिया है। ये ब्रेड हमने अवन में बनाई थी और ये दूसरी ब्रेड जो कि हमने पैन में बनाया था। दोनों ब्रेड्स बहुत अच्छी बनी है और टेस्ट में कोई डिफरेंस नहीं है। चलिए Panini sandwiches तैयार करते हैं। तो एक साइड पे आपने लगाना है टोमेटो केचप और इस पे मैंने लगाए हैं मेयोनीज़। तो दोनों की टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है इस sandwich में। अब इसके ऊपर से हमने चिकन डालनी है और लास्ट में डालेंगे मोज़रेला चीज़, जिससे कि टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। और थोड़ा सा ऊपर में हमने लगाना है बटर और अच्छे से आप इनको स्प्रेड कर दें। ग्रिलिंग पैन में मैंने थोड़े से बटर शामिल किए थे और फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल लो है। केयरफुली आपने फ्लिप करना है और दोनों साइड से आप थोड़ा सा प्रेस करें ताकि इनमें अच्छे से ग्रिलिंग मार्क्स आ जाए।
तो ग्रिलिंग मार्क्स बहुत ही अच्छी सी आ चुकी है इसमें। तो चलिए इनको निकाल लेते हैं। बहुत ही डिलीशियस Panini Sandwich यहाँ पर तैयार हो चुकी है। ये sandwiches इतनी अच्छी बन के तैयार होती है कि आप इसे हर दिन बनाना चाहेंगे। रेसिपी आपने ज़रूर से ट्राई करनी है और मुझसे अपनी फ़ीडबैक भी शेयर करें। रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।